नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा इस मोटर को ओपन कैसे करते हैं। नए नए मिस्त्री परेशान हो जाते हैं, इस तरह की मोटर को ओपन नहीं कर पाते हैं, उनके समझ में नहीं आता है कि कौन सा पोजीशन किस साइड में खुलेगा, किस साइड में टाइट होगा, और पकड़ने का कोई ऐसा जुगाड़ भी उनके पास नहीं होता है। कभी बड़े मिस्त्री के पास ले जाते हैं खुलवाने, या फिर मशीन पर इस कवर को खुलवाने ले जाते हैं। ये देखिए, ये इस साइड में खुलेगा और ऊपर वाला उसी साइड में खुलेगा जब इसकी पोजीशन चेंज नहीं रहेगी तब। देखिए इस तरह से इसकी वाइंडिंग बाहर निकली होती है। यह लूबी कंपनी की दो एच पी की samarsible motor है। यह हमारे पास repairing होने के लिए आई है। तो इसमें बहुत बार ऐसा होता है कि यदि हम दुकान पर नहीं रहते हैं तो जो हेल्पर रहते हैं वो इसको सही से खोल नहीं पाते हैं, उनको दिक्कत होती है, उनको समझ में नहीं आता है कि यह किस दिशा में खुलेगा। तो हमने सोचा कि जब इनको दिक्कत हो रही है तो जो नए नए मिस्त्री होते हैं जिनके पास पहली बार ये मोटर जाती है, शायद उनके लिए भी दिक्कत हो सकती है। तो क्लियर जानकारी रहे कि यह किस दिशा में टाइट होगी, किस दिशा में खुलेगी। देखिए यह आगे का पोजीशन है और ये देखिए पीछे वाली होजिंग है। ये देखिए इस दिशा में यह टाइट हो रही है। देखिएगा यदि इसका पोजीशन चेंज ना करें, इधर उधर न बदलें, तो दोनों आपको एक ही दिशा में टाइट और एक ही दिशा में खुलेगी, ऐसा समझ में आएगा। देखिए जब इसका पोजीशन चेंज करेंगे तभी उल्टा सीधा समझ में आएगा, नहीं तो एक ही दिशा में। देखिए जिस दिशा में पीछे वाली नीचे वाली टाइट हो रही थी उसी दिशा में भी टाइट हो रही है। तो ये आपको श्योर हो जाना है। जब इसका पोजीशन चेंज कर देंगे तो इसकी दिशा भी बदल जाएगी, लेकिन यदि इसी तरह से रखे रहेंगे तो एक ही दिशा में लगेगा कि जिस दिशा में पीछे वाली टाइट हो रही है उसी दिशा में भी टाइट हो रही है, जिस दिशा में पीछे वाली खुल रही है उसी दिशा में ये भी खुल रही है। ये देखिए, तो इसमें आपको विशेष ध्यान देना है। बहुत बार ठोका ठाकी करके इसके कवर को फोड़ देते हैं, तो ऐसा न करें। सही डायरेक्शन में आप खोलेंगे तो ज़रूर खुलेगा, सही डायरेक्शन में चोट मारेंगे तो ज़रूर खुलेगी। ये देखिए इस डायरेक्शन में यह टाइट हो रही है। ये देखिए जब इसको पलट करके इस साइड में कर देंगे तब इसका डायरेक्शन बदल जाएगा, ये ध्यान रहे आपको। ये देखिए खुल रही है इस डायरेक्शन में और इस साइड में टाइट हो रही है, और उसी तरह से पीछे वाली भी है। तो वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों। इस तरह की मोटर बहुत लोगों को परेशान कर देती है, तो आपको इस तरह से खोल।